Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं तो अच्छे से हूँ। और ये मैंने गैस पे दूध बिठा के चली गई थी, ये बिल्कुल आधा हो चुका है अभी। और मुझे अभी बस दूसरे काम में बिजी थी, तो अभी मैं आ रही हूँ ये शाम को बर्तन धोने, दिन भर का बर्तन पड़ा है। और तुषार तोसिया कुछ काम से मेरे से बात कर रहे हैं, पता नहीं क्या बात कर रहे हैं, मुझे अभी याद नहीं है। और हस्बैंड ड्राइंग रूम में बैठे हैं तो उनसे कुछ बात हो रही है, तो मैं काम कर कर के बात कर रही हूँ, नहीं तो लेट हो जाता है, फिर खाना बनाते बनाते बहुत रात हो जाता है, फिर कभी-कभी डांट भी पड़ती है क्योंकि लेट खाना मिलता है, इसलिए मैं काम कर कर के फिर बातें भी कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे रेडी कर रही हूँ आटा। सबसे पहले आटा गूंद लूँगी। आटा गूंद करके थोड़ी देर रख लूँगी तो फिर वो फूलेगा और अच्छा रोटी बनेगा। और मेरे पीछे ये दोनों आके पता नहीं क्या कर रहे हैं, और इनको बीच बीच में कुछ ना कुछ खाने को चाहिए होता है तो वो आते रहते हैं। अब तोसिया ने डिमांड कर दिया कि मुझे अमरूद काट के दो, तो फिर मैंने ये आटा को साइड में रख के फिर उसके लिए अमरूद धुल रही हूँ। अब उसको अमरूद काट के दूँगी, उसके बाद फिर मैं आटा गूंदूँगी। तो अमरूद को भी साफ़ करके ही दे रही हूँ उसको, नहीं तो वो खाएगी नहीं। और इस तरह से काट के फिर इसमें थोड़ा सा नमक छिड़क दूँगी, उसके बाद उसको दे दूँगी। चाट मसाला डाल के दे सकती हूँ पर वो पसंद नहीं करती है। तो दूसरा भी कुछ पीछे से खा रहा है दूध में बिस्किट डुबा के। और यहाँ पे मैं आटा गूंदने बैठ गई। और एक बात आप लोगों को, अगर मेरी vlog थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हो सके तो आपकी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा। अब ये मेरा आटा गूंदना अभी लगभग हो गया है। और रोटी को थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए आप आटा में मलाई या दूध मिला के भी आप गूंद सकते हैं। और मेरा थोड़ा बचा हुआ दाल था तो मैं कुकर से निकाल रही हूँ, क्योंकि मुझे अभी कुकर की दूसरे चीज़ के लिए ज़रूरत है। मैं कुकर को पहले साफ़ कर लूँगी थोड़ा सा, और साफ़ करने के बाद फिर इसमें थोड़ा सा पानी लेकर गैस पे चढ़ा दिया है। और एक बड़ा सा आलू ले लिया। आलू को अच्छे से धोऊंगी क्योंकि वो मिट्टी लगी रहती है, अभी नया आलू चल रहा है ना, इसी वजह से। अब इसको काट के मैं बॉईल कर दूंगी, दो व्हिसल में ये बॉईल हो जाएगा। तब तक मैंने बैगन जला के <laughs> रखी थी तो उसको साफ़ करे। अब पीछे से और एक इंसान आ गए, ये देखिए हस्बैंड आ गए, अब पता नहीं इनको क्या चाहिए। और कुछ ना कुछ जब मैं किचन में रहती हूँ सबकी कुछ ना कुछ डिमांड होता रहता है। अब ये मुझे पीछे से क्या बोल रहे हैं, कुछ सामान ऊपर से देख के कुछ बोल रहे हैं उस सामान के ऊपर। हाँ ये सामान कहाँ रखोगे, क्या करोगे, नए घर की बातें कर रहे हैं। उस घर में ये सारा सामान कहाँ कैसे सेट करना है उसके ऊपर बातें कर रहे हैं पीछे से। और क्योंकि मैं थोड़ा साइड हो गई, बर्तन धो धो के बात कर रही थी, अभी मैं थोड़ा साइड हो गई तो वो किचन में आ गए बात करने के लिए। अभी मेरा ये बैगन छिल जाने के बाद फिर मैं इसको थोड़ा सा थोड़ा सा हाथ धुल के इसको और अच्छे से साफ़ कर दूँगी, क्योंकि ये काला काला चीज़ें हैं ना, थोड़ा रह गया है। और फैला के थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ अंदर से कहीं कीड़ा वीड़ा तो नहीं है। कभी कभी ऐसे होता है ना, कीड़ा भी अंदर रह जाता है और हम इसको बॉईल कर देते हैं या जला देते हैं तो फिर बाद में फेंकना पड़ता है। अब मुझे तुषार बुला के दिखा रहा है, मम्मी तोसिया को देखो कैसे बालकनी में जाके कैसे पढ़ाई कर रही है, वो पढ़ रही है या नहीं, पता नहीं क्या कर रही है, छुप छुप के यूट्यूब तो नहीं देख रही है। और ये यहाँ पे बैठ के पढ़ रहा है। अब मेरा ये प्याज साथ ही साथ ये देखिए हरी मिर्च भी काटा है और आलू बॉईल हो चुका है, अदरक लहसुन भी मैं पेस्ट कर चुकी हूँ और टमाटर भी दो टमाटर बड़े बड़े काट कर रख दिया है। अब मैं आलू को छील लूँगी। इतना गर्म धुआँ निकल रहा है, अगर ठंडी का मौसम नहीं होता, गर्मी होता तो पता नहीं है ये आलू मैं थोड़ी ऐसे छील पाती, नहीं होता ना, लेकिन अभी हो पाता है क्योंकि ठंडी ही इतना है, उस महसूस ही नहीं होता है हाथ को कि ये गर्म है इतना। अब थोड़ा थोड़ा इन आलू को दबा दूँगी, थोड़ा सा पेस्ट हो जाएगा और इसके बाद फिर मैं आगे का प्रोसेस कर करूँगी, वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये फिर तुषार आ गया, इसको फिर कुछ चाहिए होगा, फिर ये आ गया। फिर अभी मैं आलू बैगन दोनों को अच्छे से दबा के उसको मिक्स करके रख लूँगी। उसके बाद फिर मैं नेक्स्ट प्रोसेस पे जाती हूँ। ये देखिए कढ़ाई में ऑयल थोड़ा ऐड कर दिया है, कम से कम पाँच छः चम्मच। उसके बाद थोड़ा सा सरसों ऐड कर दिया, कड़ी पत्ता और प्याज। इसको थोड़ा सा प्याज को हम हल्का सा फ्राई करेंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद टमाटर, टमाटर के साथ ही साथ मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी ताकि जो टमाटर है वो जल्दी से मिक्स हो जाए, पक जाए। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने सारे मसाला डाल दिया है। इसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर है और सबको अच्छे से मिक्स करके फिर थोड़ा अच्छे से फ्राई करने के बाद फिर मैंने यहाँ पे आलू और बैगन को बैगन पेस्ट को ऐड कर दिया है। और इसमें फिर मैंने थोड़ी देर फ्राई करने के बाद ये गरम मसाला ऐड करके फिर थोड़ी देर मैंने इसको अच्छे से भून लिया है। तो सर को मोबाइल चाहिए था तो मैं अभी ला के उसको दे दिया है।
अभी मेरा सारा खाना बन चुका है। हम लोग यहाँ पे देखिए बैगन भरता, अचार और मछली और ये तुषार के लिए फूलगोभी फ्राई करके मैंने दिया है। और कैसे लगा मेरी ब्लॉग आपको प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अब आज का ये ब्लॉग यहीं पर रुकेगी, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।